कोंग्रेस ने कमल नाथनों अपने स्टार पर चारत रूप अंदर दिखाले दिल्ली गांधी नादि प्रवारत से नदर कतलियां कीता है और उस कतले आम दे अंदर कमल नाथ दी मुख भूमिका रहिया और वोदे खलाफ केस खुलवाया असी बड़ी रड़ाई लड़के कांग्रेस ने सपष्ट कर देता कि कांग्रेस सिख्छा नाल नहीं बलके सिख्छा दे कातना दे नाला और आज जी वदी जडिया सिख्छा सिख्छा नाल उननी ही दुश्मनियां जिनी उनी सोच्रासी अंदर राजीव गंदी ने कह के क्या सिख्छा कि इनानू महरू असी एबड़ा सपष्ट करना चौने यां कमल नाथ नू दिल्ली दे सेख्छ बहुत जुर्त वाले ने आसी एदा वादा करके चल लेयां कि किस कमज़ नी जिना कॉंगर सम्झन दी कोशिश कर दी पहिए और दिली जिक गुरद्रा मेंजमेट दिल्ली दी शिरोंग ने काली दल एक व्याना चौंदा शिरोंग नियका लिदा कि किसे सूरत अंदर भी सइनक मलनाथ वरग एक कातल नो उ-धिलिजिश तो बोलन नहीं दिस पाकिस्तान अंदर पक्तून कमुनिटी दो बिलॉंग कर देने और पाकिस्तान दे अंदर वो 2018 दी पार्रिमेंट इलेक्शन भी लड़ चुके ने उनना दुते जो मनौर्टीस दे अत्याचार कीता गया क्योंकि अखलियतां तोने मनौर्टीस दोने उदे परिवार दो जिससे के ना सताया गया एक हाली एक रखते इसे नहीं ऐसे कई तोनी नो उथे सताया जान दाए पिछले कई जना तो महक कुमारी जड़ी अगवा किती गई सी बेती जदो नो पर सो कोड़ पेश किता गया उदे किया कि मैं अपने माबाप ना जाना चाओने यहने मेरा रेप किता मेरा बलतकार किता इने और मिनो गवा किता है उदे बावजुद भी कोट ने चोना साल दी नावादिक बच्ची नो अपने उस से रेपिस दे नाल पे आई जिता और ओदे माबाप ते ने तो पोड़ दे बार हजारा लोग नो लाएके बैठे ने यह पाकिस्तान दी अक्ठी अत्या दे परती सोच एह एह पाकिस्तान दी सोच रही है हमेशाँ तो ही दिली से गोरदरा मेश्चमेंट कमेटी शियो अठाaking नो गरहा सची नो मिलड़ जा रही है जो असी बैलिगेशन MA ुए मांग कीति ती है कि पाकिस्तान अंदर दिली से गुर्दरा मेंजमेंट कमेटी दा शिरोमनी गुर्दरा परवंद कमेटी दा एक डेलिगेशन पे जाजावे उसनों लेके अठाई जनुवरी नो ग्रहस अचीवना मीटिंग किते जाएगी और यह जिकीनी बनाया जाएगा कि तुरंत एक डेलिगेशन साड़ा जावे हो थे जिड़ा उत्हों दे मनौर्टी इसना गालबात करे और उत्हों दे हरातना दा जाएगा लवे एक मैं कर दोने सारी कर बोल दे कि मैं लगता है दिल्ली के अंदर जो कमलनात को कॉंग्रेस ने अपना स्टार पर चारक बनाया है कॉंग्रेस ने अपनी मांसिक्ता को थी सिक्षों की दुश्मन है और सिक्षों की दुश्मन रहेगी कामलनात जैसे कातिल जो सिक्षों का कातिल है 1984 का जिसके खिलाफ हमने बहुत जद्दो जयादिकवाद केस खुलाए और अगर कॉंग्रेस अपनी मांसिक्ता को ये दिखाते हुए पर चारक आपनों के साथ जड़ा करके दिखाओ हम भी तुम इसे ये वादा करते हैं अगर तुम उसको दिली की स्टेज पर लेकि आओगे तो हम भी उसको कॉल्डर से खीच कर स्टेज से नीचे लेकि आएंगे हम सिक्षों हैं जोने मस्से रंगर जैसों के सिरुतारती में वक्त नहीं लगाया हम स इस सूर्थ में इस एक बरदाश नहीं करेंगे ना किया है ना करेंगे रतेज सिंग रतेज सिंग जो हमारे रतेज सिंग टोनी जो हमारे सिक्षों के बहुत प्रॉमनेट रीडर हैं पच्टून कम्यूटी को बिलाउंग करते हैं और दोजार ठारा में भी वो एलेक्षि भी लड़े इससे पहले भी उनके साथ बहुत जातिया की गई हमने उनकी आवाज पहले भी लड़ाई लड़ी लेकिन अब इंतहा इस हद तक हो गई कि रतेई सिंग को अपने परिवार के साथ लेकर उन मुल्क छोड़ना पड़ा पिछले तीन दिन से रतेई सिंग एक अन्न को मनौर्टिस की उपर परिवारों की उपर की जा रही है खास तोर पर सिंध में और पंजाब में यह भी याद करना चाहता हूँ महिक कुमारी जिसका केस हम पिछले तीन दिन से चार दिन से लगातार फॉल उप करते आ रहे हैं हम हाई कुमिशन को भी जाकर मिले थे विद माबाप के साथ ना बेज कर उसको वापस उसी बलतकारी के साथ भेजा और नबालिक बच्चे का निकाह को छादी को जाइच टराने का पाप किया इसलिए पिछले तीन दिन से उसके माबाप और परिवार के हजारों लोग वहीं जिकाकाबाद में कोट के बार धरने पर बै मेरे पास पिछले दो महिनों में जो 53 लड़कियां अब हो चुकी हैं जिनको अगवा किया गया जिनका जबरन धर्म बदला गया जिन में से जगजीत कौर भी है जिसकी कल कोट में द्वारा तरीक है ऐसी 53 लड़कियों के लिस्ट में अब तक दे चुका हूं कल एक ड़की और अगवा की गई है जिसकी शादी हो रही थी शादी के मंडब में से उठाकर उसको ले जाया गया और उसके पांच परिवार के लोगों को पूरी तरह से जक्मी किया गया और अभी तक पुलीस में उस केज में कोई कारवाई तक भी नहीं थी दिल्ली का अलाइंस जो कि ह बहुत लंबे समय से कटे चुनाब लड़ते आए थे इस बार भी हम अपना चुनाब की पूरी त्यारी में थे घर गर जाके वोड भी मांग रहे थे लेकिन ऐसे में अचानक ये सामने आया कि तीनों मीटिंगों में बुलाकर ये कहा गया कि जो हमारा C.A.E. है जिसका हम प हमेशा रेस किया कि आप इसके अंदर सेजेशन के रूप में इसको भी इंक्लूड किया जाए जो मुस्लिम हैं जो बाकी मनौर्टिस भी हैं इस इशू को लेकर भाजपा ने कहा कि जो उनके करे करता हैं जो उनके लीडर हैं उनके अंदर जैंटमेंट है इस इशू को लेक और जिसको हम ये कहते हैं कि इसके suggestion के रूप में Muslim को भी डालना चाहिए उसको withdraw करें उस line को या हम चुनाव जड़ने से पीछे हटें तो party ने ये फैसला किया दिली unit में हम ये काम नहीं करेंगे हमें चुनाव जड़ना नापसंद है लेकिन अपनी ideology से किसी वी सूर्फ में हम पीछे नहीं हटेंगे और आज भी हम यहीं retreat करते हैं हमें हमारी ideology से पीछे नहीं हटेंगे मैं अपनी party का मैं अपनी party मैं आपनी party का दन्यावाद करता हूँ party ने आज meeting के बाद दिली के अगले फैसलों के लिए दिल्ली यूनिट को खुद मक्तियारी दी है अगला फैसला क्या होगा पार्टी किस के समर्थन करेगी कैसे करेगी क्या वोटे मांगेगी किस के लिए मांगेगी किस को डालने के अपील करेगी इन सब के लिए पार्टी ने दिली निट को खुद मक्तियारी दी है और अब हमारी पार्टी जो की 24 तरीक का हमने टाइम दिया अपने सबी मेंबर्स, इलेक्टिर मेंबर्स को वो सारी सिंग स्वाओं से संपर्क में हैं और उनसे फीड़बैक ले रहे हैं वो सिंग सवाओं से संपर्क में हैं सिखों से संपर्क में हैं सबसे युनाइटिड एक जो राए की जाएगी और वो राए पुरी दिली की राए होगी ना कि किस इंडिविजल की और फिर फैसला किया जाएगा कि किसके साथ किया जाए कैसे कमपेंड की जाए किसके लिए की जाए या वोट मंगी जाए किसके लिए मंगी जाए देखिये हमारा किसी के लिए बंद नहीं है ना किसे के लिए खुला हम यह नहीं कह सकते क्योंकि यह अधनी पार्टी को गई देखो जो भी पार्टी हैं हमारा राय केवल और केवल अपने सिख्खों पर निरबर करती है कोई लेंगे उससे पहले कोई बी ना है ना है किसी के लिए ऐसा कोई बीराई नहीं करेगी और पर बाहरी लेंगे कोद्मक्तियारी इस फैसले फैसली कुद्मक्तियारी जिल्ली दितनों दित्ती गई आ पार्टी है करणा वो टकीन नोतंगों आदया कि करणा इसकी तो बशाहिए आने पांठी वाल इस पान्य अने बंद्यान पांधियाने आइडियोलोजी ने पौणिया ने सारी एंगलना साड़ी छटियां गया और साड़ी लीडर्शिप कोई डिसकस करके सारे नो युनेनमस पहसला लोगे Is it okay? Thank you